सोया बीन की तेजी पर लग सकती है ब्रे जी हाँ जानकारों की माने तो सोया बीन का उत्पादन अधिक होने से सोया डिय ओसी में इस बार तेजी नहीं है जानकारों का कहना है कि सोया बीन का रिकोर्ड उत्पादन होने से इस बार सोया डिय ओसी में तेजी का व्यपार नहीं करना चाहिए हाला कि त्योहारी मांग के चलते एक बार शोटम तेजी बन सकती है लेकिन माना ये जा रहा है कि दूरगामी पर नाम मंदे का ही रहने वाला है इसलिए स्टोक की बजाएक खरीद बेच करना चाहिए वही मध्यपरदेश, महाराष्टर, राजस्थान, आंदरपरदेश और करनाटक इन सभी उतपादक शेत्रों के सर्वे से ये बात सामने आई है कि सोया बीन का उतपादन इस बार 120 से 122 लाक मेक्ट्रिक टन के बीच रहने वाला है अभी उतपादन उन्वान के आंकड़े अलग-लग शेत्रों से बार-बार आते रहेंगे लेकिन कुल मिलाकर गतवर्ष की अपेक्षा सोया बीन के उतपादन में अब तक 50 फीसद की वृद्धी हुई है वहीं जहां तक फसलों के नुकसान की बात है तो माना ये जा रहा है कि मौसम खराब होने से पहले ही 90 फीसद की कटाई हो चुकी थी जिससे फसल को मामुली नुकसान हुआ है और वहीं सोया बीन की इस बार विजाई कम से कम दो गुनी हुई है आज सोया बीन के भाव 200 से 300 रुपे अलगलग मंडियों में मजबूत बोले जा रहे हैं जो सोया बीन 5,000 से 55,000 रुपे बिकी थी उसके भाव 500 से 58,000 रुपे प्रतिक विंचल मध्यपरदेश और महराश्टर में पहुँचने लगे हैं लेकिन माना ये जा रहा है कि सोया बीन एक बार नीचे में प्लांट पहुँच 45,000 रुपे प्रतिक विंचल टक जा सकता है वहीं सोया डियो सी दतिया लाइन में 45,000 रुपे प्रति मेट्रिक टन से नीचे जल्धी दिखाई दे सकते हैं कर दो प्रति में पहुँचने लगे हैं